हाय गाइस, कैसे हो? Rom Guruji में आपका स्वागत है। तो आज हम आपके battery की हेल्थ, fast charging और सारे battery को बचाने के सॉल्यूशंस के बारे में बात करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरा एंड तक देखिए ताकि आपको सारे सॉल्यूशंस मिल पाए, आपके सारे डाउट क्लियर हो पाए। ठीक है, तो शुरू करते हैं। पर शुरू करने से पहले अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो गाइस, बहुत मदद होती है ऐसे और वीडियोस बनाने के लिए, इंस्पिरेशन भी मिलती है। ठीक है, तो शुरू करते हैं गाइस। सबसे पहली चीज, आपको क्या आपको लगता है कि fast charging आपके फोन के लिए बुरा है? तो मैं एक सच बताऊं, हाँ, fast charging आपके फोन के लिए बुरा है, पर उस तरह से नहीं जिस तरह से आप सोच रहे हो। आपका फोन एक्सप्लोड नहीं होगा, आपकी battery सडनली एक साल के अंदर जीरो नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं होगा, बट आपको थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम्स आना शुरू होगा। अब ये प्रॉब्लम्स क्या है जो आपको आ सकती है? क्या होता है, पहले आपको हम battery चलती कैसे वो समझाते हैं। आपकी लिथियम आयन battery के अंदर कुछ केमिकल्स होते हैं। अब आप जब भी अपना फोन चार्जिंग पे लगाते हो तो वो केमिकल्स रिएक्ट करते हैं। इस रिएक्शन से उसके अंदर एक चार्ज बिल्डअप होता है और आपका फोन यही चार्ज पूरे दिन में यूज करता है। तो होता है कि पहले ये जो रिएक्शन थी इसका टाइम स्लो था क्योंकि अंदर जो करंट पास किया जा रहा था वो कम था। धीरे धीरे ये करंट बढ़ाया गया ताकि चार्जिंग का स्पीड बढ़ पाए, पर इससे क्या होने लगा, रिएक्शन ज्यादा गर्म होने लगे। तो आपको पता होगा, आप अगर अपना फोन अभी fast charging पे रख दोगे और उसके ऊपर कोई चीज रख दोगे तो गर्म हो जाएगा, काफी ज्यादा गर्म हो जाएगा। जबकि आप ऐसे ही अपना फोन प्लेनली चार्जिंग के लिए, fast charging के लिए रख दोगे, थोड़ा गर्म होगा। इस गर्मी के पीछे रीजन क्या होता है, एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। ठीक है, ये एक्चुअली एक्सोथर्मिक रिएक्शन नहीं है, पर ये एक एक्सोथर्मिक बाय प्रोडक्ट देती है। मतलब क्या, ये हीट रिलीज करती है। तो इस हीट रिलीज में क्या होता है, आपका फोन गर्म होता है और जो केमिकल है उनकी पोटेंसी भी कम होने लगती है। तो इससे क्या होता है, धीरे धीरे करके कुछ सालों में battery की जो हेल्थ होती है या battery के केमिकल्स की जो पोटेंसी होती है वो डिप्लीट होने लगती है, उनकी क्वालिटी कम होने लगती है। और एक टाइम ऐसा आता है जहां पे आपको वो battery चेंज करानी पड़ती है। तो अब बोलो कि इसमें fast charging का क्या है, ये तो वैसे ही होता है। बिल्कुल, fast charging बस इस पूरी प्रोसेस को, जो हेल्थ डिप्लीशन हो रही है उस प्रोसेस को जल्दी कर देता है। तो आप बोलोगे यार तो क्या ये डिप्रेस करने के लिए वीडियो बनाया? बिल्कुल नहीं। इसमें क्या होता है, ये जो fast charging है इसे हम क्या करते हैं, इसके कुछ प्रिकॉशंस होते हैं जो आप अगर लोगे तो आपकी battery कुछ ज्यादा दिन चलेगी। तो आप, आपको मैं आज ये सॉल्यूशंस बताने वाला हूं जिससे आपकी battery की हेल्थ बहुत जल्दी डिप्लीट ना हो पाए। ठीक है, तो जो सबसे पहला सॉल्यूशन है, कभी भी अपने फोन को रोज जीरो टू हंड्रेड मत करो।
आपको लग रहा होगा कि क्या ये मिस्टिक्स है ना, वैसे क्या बकवास कर रहे हो। बिल्कुल नहीं, बकवास नहीं, ये सच बात है। जब आप हमेशा ज़ीरो टू हंड्रेड करते हो, पहले तो आपके सारे सेंसर्स रिकैलिब्रेट होते रहते हैं। दूसरी चीज़ जो होती है, battery फुल केमिकल रिएक्शन करती है, जिससे वो जो सारे रिएक्टिविटी है उससे हीट ज़्यादा पैदा होती है, उससे अगेन आपकी डिप्लीशन ज़्यादा जल्दी होती है। दूसरा जो चीज़ है, ओवरचार्ज मत करो। आजकल काफ़ी फ़ोन्स में ट्रिकल चार्जिंग जो फीचर है वो आ गया है, बट काफ़ी फ़ोन्स में नहीं है। जैसे iQOO 3 में वो स्मार्ट चार्जिंग वाला फीचर नहीं है। उस केस में अपने फ़ोन को रात को चार्जिंग पे लगा के फास्ट चार्जर पे प्लीज़ मत रखो, क्योंकि सुबह तक वो करंट बस पास होता रहता है, आपकी battery बस रिएक्ट करती रहती है, जबकि वो फुल चार्ज हो गई है। इससे आपकी battery की जो हेल्थ है, जो क्वालिटी है, वो डिप्लीट हो जाएगी। प्लीज़ ये मत करो। तीसरी जो चीज़ है, अगर हो सके या अगर आप एक ओवरनाइट चार्जिंग वाले इंसान हो कि आप सिर्फ रात को फ़ोन चार्जिंग को लगाते हो, तो एक नॉर्मल चार्जर खरीद लो जो एक नॉर्मल चार्जिंग स्पीड पे चलता है। उससे फ़ायदा ये होता है कि आपकी चार्जिंग स्लो होती है, बट आपको रात को फ़ोन की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, तो जो battery हेल्थ पे आपके fast charging का इफेक्ट आता है वो नहीं आता। इनफैक्ट आपकी battery की हेल्थ बेटर रहती है। तो अगर आपने ये सारी चीज़ें की तो आपकी battery ज़्यादा लॉन्ग लास्ट कर सकती है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही था, पर आपको ये सारे सजेशंस, ये सारा एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब हम चलते हैं English की तरफ। So guys, how are you doing today? We are going to talk about the effect of fast charging on your batteries and how you can prevent your batteries losing its health using a few techniques, right? So the first thing, how do batteries work? It's a very simple thing when you talk about the batteries, right? The batteries work because of a chemical reaction. In earlier times, it used to take a lot of time charging for a simple reason that the chemical reaction was much slower as the current being passed to it was much slower. But with time and technological advancement, people started giving in a lot of current to the batteries. This increased the speed of the reaction and hence your fast charging was invented. Now the issue is, when this fast charging takes place, what happens is there is an exothermic byproduct. That means it has a heat dissipation happening. That's why your phone slightly get warm when you use fast charging. Now what happens is, every time you fast charge, there's a certain amount of battery health that is depleting. Because, because of the constant chemical reactions, the elements that are reacting slowly start losing their potency, and there would eventually come a time where you will need to replace that battery. Now you must be saying, okay, this is very depressing, but how do we help it? Now that is where these solutions and precautions do come in. Firstly, if you're fast charging, keep it in an airy, cool place, right? It would be much better for your battery as there would be less heat. Secondly, don't keep your fast charging on overnight.
If you keep your fast charging overnight, something known as overcharging happens, where your battery keeps on reacting even though it's fully charged. That would deplete your battery's health real, real, real fast. After that, please do not charge your phone constantly from 0 to 100 every day. These are called full cycles and they only need to be done maybe once in a week to keep your bod-, uh, battery well calibrated. But if you do this every day, it is going to cause a pretty heavy effect on your battery's health. Lastly, if you are someone who charges their phone at night or through the night, buy a normal charger which doesn't, which is not a fast charger, and keep your phone attached to it overnight. The phone will take the whole night to charge, but at least it will not overcharge. And if you have smart charging feature in your smartphone, please use smart charging. That's all that we can do to ensure that your battery's health stays protected from fast charging. That's all for this video, guys, but if you did like the whole video concept and suggestions, please subscribe. It would allow me to make more of these videos. That's all for this video, guys. Thank you, and Rom Guruji signing off.